आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है जो कि मिलान करना है हमें, ठीक है। यहाँ पर दो कॉलम दे रखे हैं, स्तंभ ए तथा बी, ठीक है। तो इसमें हमें मिलान करना है कि जो स्तंभ ए है उसमें बीज वाले जो हमें दिए गए हैं पार्ट किस प्रकार संबंधित हैं, तो जो जिस प्रकार उससे संबंधित है हमें उनसे उनका मिलान करा देना है, ठीक है। तो पहले की बात करते हैं, तो पहला क्या है, ओलियम। अब इनमें देखें कि ओलियम से संबंधित कुछ है, अगर उसका मतलब रासायनिक सूत्र हो या उससे रिलेटेड कोई उसके रासायनिक गुण हो, भौतिक गुण हो या कुछ भी जो उससे रिलेटेड हो ओलियम से, वही उसका सही मिलान होगा। तो अगर ओलियम का जो सूत्र होता है वो होता है H two S two O seven. अगर आप डी वाले को ध्यान से देखेंगे तो ये जो सूत्र है वो सेम यही है। तो फर्स्ट का आंसर क्या हो जाएगा, डी, ठीक। ओलियम जो होता है वो सधूम सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। जब हम सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रोसेस पढ़ते हैं तो उसमें ये दिया हुआ है, ठीक है, जिसे हम सधूम सल्फ्यूरिक अम्ल के नाम से जानते हैं। तो ये फर्स्ट का डी हो गया, यहाँ पर भी लिख देते हैं फर्स्ट का। अब दूसरे की बात करें, दूसरा क्या है, एच टू एस। इसे क्या कहते हैं, ये होता है हाइड्रोजन सल्फाइड। ये एक प्रकार का जो होता है ये प्रबल अपचायक के रूप में काम आता है। हाइड्रोजन सल्फाइड जो होता है वो क्या करता है, दूसरे यौगिकों को अपचाय अपचयित कर देता है। तो ये किस प्रकार काम आता है, ये क्या करता है, अपचायक होता है, प्रबल अपचायक होता है। तो सेकंड का सी हो गया, ठीक है, सेकंड का सी। अब तीसरे पर चलते हैं। तीसरा क्या है, नाइट्रोजन एक गैस है क्योंकि क्योंकि इसमें बहुत सारे बंध पाए जाते हैं, ठीक है। नाइट्रोजन एक गैस होती है क्योंकि इसमें भू आबंध होते हैं। तो थर्ड का ए हो जाएगा, यहाँ पर थर्ड का ए और टू का क्या था, सी, ठीक है। यहाँ पर लिख देते हैं थर्ड का ए। अब फोर्थ पर चलते हैं। फोर्थ क्या है, ओजोन जो है, ओजोन के ऑक्सीजन से प्रबल, ओजोन जो है ऑक्सीजन से प्रबल क्या है, प्रबल ऑक्सीकारक है। ओजोन ऑक्सीजन से प्रबल ऑक्सीकारक होती है, तो ये बी हो गया, ठीक। इस प्रकार फोर्थ का बी, ठीक है। तो हमारे ए बी सी डी तो हो गए, ये चार तो हो गए। अब पांचवी की बात करें, पांचवी एक अभिक्रिया है, तो ये पूछा गया है, जाहिर सी बात है इसमें ये पूछा गया होगा कि ये जो अभिक्रिया है ये किस प्रकार की अभिक्रिया होगी। तो एन टू ओ टू से हमें क्या प्राप्त हो रहा है, एन ओ। तो ये जो है फिफ्थ वाला, तो ये किस प्रकार की अभिक्रिया है, ये एक ऊष्माशोषी अभिक्रिया होती है, ठीक है, ऊष्माशोषी। तो यहाँ पर एफ वाला आंसर इसका आंसर हो जाएगा, ऊष्माशोषी अभिक्रिया है ये।
फिफ्थ का एफ़ तो यहाँ पर हो गया फिफ्थ का एफ़ ऊष्माशोषी अभिक्रिया होती है। अब सिक्स की बात करें तो सिक्स क्या है? सिक्स है एक्वाफोर्टिस है। एक्वाफोर्टिस क्या होता है? एक्वाफोर्टिस हम नाइट्रिक अम्ल को कहते हैं, ठीक है? किसे कहते हैं? नाइट्रिक अम्ल को। तो यहाँ पर नाइट्रिक अम्ल दिख रहा है कहीं? ये है जी, ठीक? तो सिक्स्थ का क्या हो गया? सिक्स्थ का जी हो गया। इसे यहाँ पर मेंशन कर दें, सिक्स्थ का जी। अब सेवेंथ क्या कह रहा है? सफ़ेद फास्फोरस NaOH के साथ क्रिया करके क्या बनाता है? सफ़ेद फास्फोरस NaOH के साथ क्रिया करके फॉस्फीन गैस का निर्माण करता है, ठीक है? फॉस्फीन यहाँ पर ये दिया है ई, तो फ़र्स्ट यहाँ पर सेवेंथ का ई हो गया, ठीक? सेवेंथ का ई, वो भी फॉस्फीन गैस का निर्माण करता है तेज ज्वाला के साथ, क्योंकि फॉस्फीन गैस जो होती है वो ज्वलनशील होती है, ठीक है? अब आते हैं आठवें पर। आठवां क्या कह रहा है? हाथी दांत और तेल के विरंजन में काम आती है क्या? हाथी दांत और तेल के विरंजन में सल्फ़र डाइऑक्साइड गैस काम आती है। कौन सी गैस? सल्फ़र डाइऑक्साइड। तो सल्फ़र डाइऑक्साइड गैस कहाँ है? ये लास्ट SO2, ठीक। तो एट्थ का क्या हो गया? जे हो गया, एट्थ का जे, ठीक है। नाइन्थ क्या है? नाइन्थ है हमारा प्रतिक्लोर के रूप में, प्रतिक्लोर के रूप में क्या काम आता है? ओजोन। प्रतिक्लोर के रूप में ओजोन काम आता है, तो ये हो गया ओजोन का आंसर। तो नाइन्थ का क्या हो गया? आई, यहाँ पर भी नाइन्थ का आई हो गया। अब लास्ट बचा है हमारा टेंथ। तो टेंथ पीसीएल की भांति व्यवहार करता है कौन? पीसीएल की भांति व्यवहार करता है, तो इसका आंसर होगा एच, क्योंकि लास्ट यही बचा है तो यही आंसर होगा इसका कारक, ठीक है। ये तो टेंथ का जी, टेंथ का एच है, ठीक, टेंथ का एच। ये हमारे सारे उत्तर हो गए। पीसीएल फाइव की भांति कार्य करता है क्लोरीनी कारक, ठीक है। तो आशा करती हूँ ये आंसर्स आपको समझ में आ गए होंगे। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज़्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।